Shutter का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Shutter का इस्तेमाल नाउन और वर्ब दोनों तरीके से किया जा सकता है। नाउन के रूप में Shutter का अर्थ होता है पर्दा, तख्ता, किवाड़, झिलमिली, झांप या कैमरा, कपाट। वर्ब के रूप में Shutter का अर्थ होता है कपाट बंद करना या झिलमिली से बंद करना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि Shutter के पटकने से मेरी नींद खुल गई, तो आप कहेंगे the slam of the shutter awoke me, the slam of the shutter awoke me. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसने Shutter खुला छोड़ दिया, तो आप कहेंगे he left the shutter open, he left the shutter open. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसने अपना Shutter बंद करने और खोलने का अभ्यास किया, तो आप कहेंगे he practised closing and opening his shutter, he practised closing and opening his shutter.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।